Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. तो देखिए, हमने बात कर ली थी कि 3rd Grade में आपके जो Syllabus दिया हुआ है उसमें आपके 120 मार्क्स का जो एसएसटी का पोर्शन आपके पूछा जाएगा सामाजिक अध्ययन का, तो उसमें इतिहास के कौन-कौन से चैप्टर आपके आएंगे। इसी तरीके से मैंने आपको हिस्ट्री का बताया, आज मैं आपको ज्योग्राफी के बताऊंगी कि ज्योग्राफी में कौन सी क्लास का कौन सा चैप्टर आपको Syllabus के अकॉर्डिंग पढ़ना है। तो सबसे पहले जो है वो आप ये बात जो है अच्छे से जान लें, क्योंकि कई बच्चे जो हैं ये कमेंट कर रहे थे कि यहाँ पर rajasthan जो जीके का है वो भी कवर होगा क्या? नहीं, वो कवर नहीं होगा। वो आपका देखिए, जो मैंने rajasthan जीके के लिए आपको इस वक्त NCERT के साथ में जो rajasthan जीके की बुक चल रही है, जिसके मैंने आपको क्वेश्चन आंसर भी करवाए हैं, जो बच्चे न्यू हैं जिनको नहीं पता है प्लेलिस्ट में जाकर देखिएगा, हमारा rajasthan नाम से फोल्डर है, 6 से 10 तक के सभी क्वेश्चन आंसर, यानी कि आपको चैप्टर पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप बिल्कुल भी टाइम ख़राब नहीं करना है और एक एक चैप्टर जो है उसमें हर लाइन आपको क्वेश्चन फॉर्मेट में मिलेगी, ठीक है। और जिन बच्चों ने पहले से ही पीडीएफ परचेज कर रखी है तो rajasthan जीके को जो है वो पढ़ना स्टार्ट कर दें, क्योंकि 80 मार्क्स का आपका rajasthan जीके है लेवल 2 में, बहुत ही आसानी से आपका कवर हो जाएगा। यहाँ पर मैं एसएसटी की बात कर रही हूँ 120 मार्क्स की, वो आपका कवर होगा इन चैप्टर से, NCERT के जो चैप्टर हैं जो कि मैंने आपको हिस्ट्री के बताए। इसी तरीके से हम बात करेंगे ज्योग्राफी के, तो चलिए फटाफट से नोट कर लें आप, जो भी बच्चे जो है नोट्स बनाते हैं, चैप्टर्स को पढ़ते हैं। तो यहाँ पर ज्योग्राफी की क्लास 6 जो है उसमें, अ, नाम है आपके बुक का पृथ्वी हमारा आवास भाग 2 है, जिसमें चैप्टर 2 है ग्लोब अक्षांश देशांतर, चैप्टर 3 है पृथ्वी की गतियां और चैप्टर 5 है पृथ्वी के परिमंडल। बिल्कुल Syllabus के अकॉर्डिंग जो है मैं आपको बता रही हूँ, इन चैप्टर को आप बहुत अच्छे से पढ़ना है। ज्योग्राफी में आपको ये तीनों चैप्टर जो है वो आपको सर ने पढ़ा दिए हैं, ठीक है। यदि आपने नहीं पढ़े हैं तो आप पढ़िएगा। उसके बाद है क्लास सेवन्थ का हमारा पर्यावरण नाम है इस बुक का NCERT की, और इसमें चैप्टर 2 है हमारी पृथ्वी के अंदर, चैप्टर 3 है हमारी बदलती पृथ्वी, चैप्टर 4 है वायु, चैप्टर 5 है जल, चैप्टर 6 है प्राकृतिक वनस्पति एवं वन्य जीवन। इसी तरीके से क्लास एट्थ में यदि हम बात करें तो कौन से चैप्टर पढ़ने हैं आपको? 3 चैप्टर पढ़ने हैं। संसाधन एवं विकास बुक का नाम है, और चैप्टर 3 है आपका खनिज एवं शक्ति संसाधन, चैप्टर 4 है कृषि, चैप्टर 5 है उद्योग, ठीक है। क्लास नाइन्थ और टेंथ आपके बिल्कुल काम की नहीं है, क्योंकि आपके rajasthan का जीके और वर्ल्ड ज्योग्राफी, ठीक है, rajasthan के जीके में आपकी क्या है, rajasthan की ज्योग्राफी है और वर्ल्ड ज्योग्राफी है, इंडियन ज्योग्राफी नहीं है, इसीलिए क्लास नाइन्थ में आपके क्या है, इंडियन ज्योग्राफी है, टेंथ में भी इंडियन ज्योग्राफी है, तो नाइन्थ और टेंथ NCERT की आपको नहीं पढ़नी।
नेक्स्ट देखिए क्लास इलेवेंथ, भौतिक भूगोल के मूल सिद्धांत, तो यहाँ आपको जो है वर्ल्ड ज्योग्राफी में आपको मिल जाएगा। चैप्टर एट देखिए, वायुमंडल का संगठन तथा संरचना, तो Syllabus देखेंगे आप उठाकर, Syllabus मैंने डिस्कस किया था आपसे, तो बिल्कुल यही जो है पॉइंट आपके दिए हैं। चैप्टर थ्री है पृथ्वी की आंतरिक संरचना, चैप्टर फोर है महासागर महाद्वीपों का वितरण, ठीक है। चैप्टर टेन है वायुमंडलीय परिसंचरण तथा मौसम प्रणालियाँ, उसके बाद चैप्टर थर्टीन है महासागरीय जल। इस तरीके से Syllabus आपका इन चैप्टर से, Syllabus के अकॉर्डिंग चैप्टर्स इन इन्हीं चैप्टर से आपका कंप्लीट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, इनको पढ़ने के बाद भी आप जो है rbse की ज्योग्राफी आपने पढ़ी है तो एक बार और दोबारा से इन चैप्टर को और आप देख लें। नोट्स यदि बना रहे हैं तो कुछ पॉइंट जो कि आपको यहाँ नहीं मिलेंगे तो rbse की ज्योग्राफी में आपको मिलेंगे। चैप्टर इलेवन है, चैप्टर सॉरी क्लास इलेवेंथ है, chapter three four five eleven thirteen fourteen seventeen eighteen nineteen twenty और ट्वेंटी वन, ये चैप्टर जो है जो कि NCERT में भी आप पढ़ोगे, लेकिन कुछ फैक्ट जो आपको NCERT में नहीं मिलते हैं तो वो आप यहाँ से कवर करोगे, ठीक है। और इसके अलावा क्लास ट्वेल्थ जो rbse की है उसमें चैप्टर एट और नाइन ये दोनों चैप्टर भी आपको पढ़ने होंगे। इस तरीके से आपके नोट्स जो है बहुत अच्छे तरीके से प्रॉपर तरीके से जो है वो कंप्लीट हो जाएंगे, ठीक है। तो NCERT में ज्योग्राफी में आपको ये पढ़ने हैं। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको इकोनॉमिक्स के भी बता दूंगी, अर्थशास्त्र के, क्योंकि नाइन्थ क्लास, टेंथ, इलेवंथ और ट्वेल्थ यहाँ आपकी इकोनॉमिक्स चलती है। इससे पहले आपकी इकोनॉमिक्स अर्थशास्त्र के कोई भी क्लास में जो है आपको चैप्टर नहीं मिलते हैं, ठीक है। इकोनॉमिक्स जो है वो भी मैं आपको बता दूंगी, तैयार हैं और मैंने उनको नोट भी कर लिया है। नेक्स्ट वीडियो हम इकोनॉमिक्स के चैप्टर की बात करने वाले हैं। तब तक आप जो है इनको बहुत अच्छे से जो है देखिए कौन कौन सा चैप्टर हमको करना है और बुक्स में जो है नोट करें, वहाँ पर जो है बिल्कुल राइट के निशान लगा लें कि चैप्टर टू हमें पढ़ना है, चैप्टर थ्री, चैप्टर फाइव हमें सिक्स क्लास का पढ़ना है, ठीक है। सेवन्थ क्लास में हमें जो है chapter two, three, four, five और सिक्स पढ़ना है। इस तरीके से आप अभी से जो है इन निशान लगा लें और नोट्स जो है वो बनाएं, खुद के नोट्स बहुत अच्छे तरीके से जो है वो तैयार कर लें। और जो भी बच्चे जिनको टाइम नहीं मिलता है तो उनके लिए जो है कोर्स जो है हम अवेलेबल कराएंगे, थोड़ा सा टाइम लगेगा क्योंकि अच्छा कंटेंट के लिए देखिए थोड़ा सा टाइम लगता ही है, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जहां हम अर्थशास्त्र के चैप्टर्स की बात करेंगे कि NCERT में कौन-कौन से चैप्टर आपको कौन-कौन सी क्लास के पढ़ने हैं। Thank you.